जय हिंद दोस्तों, मैं RINKU SINGH आपके अपने YouTube channel web study point पर हार्दिक स्वागत करता हूं। और आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब भी करते रहेगा। हम आपके लिए बहुत ही ज़्यादा मेहनत कर कर के वीडियो बना रहे हैं। आप भी हमारे सपोर्ट कर सकते हैं शेयर करके और सब्सक्राइब कर करके हमारे चैनल को। और मैं आपके लिए आज एक क्वेट लेकर आया हूँ। मैंने लिखा है, जब तक आप हार नहीं मानते, जब तक आप हार नहीं मानते तब तक दुनिया की कोई भी ताकत आपको पराजित नहीं कर सकती। तो दोस्तों, जीतना है तो हमें ही जीतना पड़ेगा, हमें हार नहीं माननी, अपने हौसलों को बुलंद रखना है और हमें अपनी मंजिल तक पहुंचना है। इसी के साथ आज हम पढ़ेंगे शब्द भेद। अब हम पढ़ेंगे शब्द विचार क्या है, उन्हें कितने भागों में हमने बांटा हुआ है। तो हिंदी में शब्दों के वर्गीकरण के चार आधार हैं जो मैंने सामने लिख दिए हैं। नंबर एक है स्रोत, उत्पत्ति या इतिहास के आधार पर। नंबर दो है व्युत्पत्ति, रचना, बनावट के आधार पर। नंबर तीन है रूप या प्रयोग के आधार पर कह सकते हैं। नंबर चार है अर्थ के आधार पर। फिर इनके भी सब पार्ट हैं, तो इनके भी सब पार्ट हैं। अब देखेंगे हम स्रोत, स्रोत या फिर इतिहास के आधार पर जो हमने शब्दों का वर्गीकरण कहा है उसके पांच भाग हैं। नंबर एक पे तत्सम है, नंबर दो पे हमारा तद्भव है, नंबर तीन पे देश, देश शब्द हैं, नंबर चार विदेश शब्द हैं, फिर संकर शब्द हैं। इसके बाद में व्युत्पत्ति, रचना, बनावट के आधार पर, अब आधार पर तीन भाग हैं। तो रूढ़ शब्द हैं, फिर यौगिक शब्द होते हैं, फिर योग रूढ़ शब्द होते हैं। फिर इसके बाद है हमारा रूप या प्रयोग के आधार पर शब्दों का वर्गीकरण दो भागों में विभाजित है, विकारी शब्द, अविकारी शब्द। इन्हें हम बाद में डिटेल से पढ़ेंगे। अब आप देखेंगे अर्थ के आधार पर, तो अर्थ के आधार पर इसके पांच भाग हैं। एकार्थी शब्द, अनेकार्थी शब्द, समानार्थी या पर्यायवाची शब्द बोल देते हैं, विलोम शब्द या फिर विपरीत अर्थ के शब्द भी कहते हैं इन्हें, शब्द युग्म या समस्रोती भिन्नार्थक शब्द। तो हम इसके बाद में अब स्टार्ट करेंगे स्रोत के, स्रोत या उत्पत्ति या फिर इतिहास के आधार पर जो शब्दों का वर्गीकरण है, आज हम उसके बारे में पढ़ेंगे। फिर कल नेक्स्ट, नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा और इसके बाद हम पढ़ते हैं तत्सम शब्द। तत्सम शब्द, तत्सम शब्द का शाब्दिक अर्थ है, अर्थ है उसके समान।
जब हम तत्सम का संधि विच्छेद करेंगे तो यह आएगा हमारा तत् प्लस सम, जिसमें तत् का मतलब है उसके और सम का मतलब समान। तो मैंने लिखा तत्सम शब्द का शाब्दिक अर्थ है उसके समान, अर्थात अर्थात संस्कृत, अर्थात संस्कृत से ज्यों ज्यों के त्यों, संस्कृत से ज्यों के त्यों लिए गए शब्दों को तत्सम शब्द कहते हैं। कहते हैं। इसके कुछ उदाहरण देखेंगे हम, जैसे कपोत है, नासिका, हस्त, गिरवा और छच्छू। ये हमारे शब्द संस्कृत में ज्यों के त्यों ले लिए गए हैं, जिन्हें हम हिंदी में भी प्रयोग में लाते हैं। इसके बाद हम पढ़ेंगे तद्भव शब्द। तद्भव शब्द, इससे पहले मैं तुम्हें एक बार और समझा देता हूँ तत्सम शब्द क्या है। तत्सम शब्द का शाब्दिक अर्थ है उसके समान। मैंने यहाँ संधि विच्छेद किया है इसका तत्सम का, तो तत् और सम है, जिसका मतलब है तत् का मतलब यहाँ होता है उसके और सम का मतलब होता है समान से, अर्थात संस्कृत से ज्यों के त्यों लिए गए शब्द को तत्सम शब्द कहते हैं। जैसे मैंने उदाहरण लिखे हैं, कपोत है, कपोत है जैसे हम हिंदी में कबूतर बोल देते हैं अपनी भाषा में, नासिक नाक को कहते हैं, हस्त हाथ को बोलते हैं, और ग्रीवा गर्दन को कहते हैं, अच्छे अच्छे बोलते हैं हम आँख को। अब हम तद्भव शब्द की जो है परिभाषा लिखेंगे, तद प्लस भव लिखेंगे इसका, तो इसका हो जाएगा उससे उत्पन्न, उससे उत्पन्न अर्थात संस्कृत से उत्पन्न शब्दों को तद्भव शब्द कहते हैं।
या फिर हम इसे ऐसे डिफाइन कर सकते हैं, अर्थात संस्कृत से विकृत, या फिर संस्कृत से विकृत बोल सकते हैं, या परिवर्तित शब्दों को, परिवर्तित शब्दों को तद्भव, तद्भव शब्द कहते हैं। जैसे मैंने नासिका लिखा तो नासिका को नाक बोलते हैं, कपोत कबूतर होता है, गिरवा गर्दन होता है, और लिखा था हमने चक्षु जिसे आँख बोलते हैं, और हस्त लिखा था जिसे हाथ बोलते हैं। तो दोस्तों मैंने लिखवाया, डेफिनेटली लिखवाया तद्भव शब्द, तद प्लस भव, उससे उत्पन्न अर्थात संस्कृत से उत्पन्न शब्दों को तद्भव शब्द कहते हैं। या इस ऐसे लिख सकते हैं संस्कृत से विकृत या परिवर्तित शब्दों को तद्भव शब्द कहते हैं। यानी कि हमने लिखा था तत्सम शब्द हमने पढ़ा था संस्कृत से उत्पन्न शब्दों को, मतलब ज्यों के त्यों लिए गए शब्दों को हम तत्सम शब्द कह रहे थे। जैसे इसमें मैंने लिखा नासिका लिखा था उसमें, तो नासिका से जो परिवर्तित शब्द है या विकृत शब्द होकर नाक बन गया। कपोत है संस्कृत का शब्द है, उससे जो परिवर्तित या विकार उत्पन्न होने के बाद कबूतर बना, गिरवा से गर्दन बन गया और छच्चू से आंख बना है, हस्त से हाथ बना। इसके बाद हम इनकी कुछ पहचान और कुछ महत्वपूर्ण उदाहरणों के उदाहरणों को समझेंगे। हम तत्सम तद्भव के जो महत्वपूर्ण उदाहरण हैं उन्हें समझेंगे और उनके जो नियम हैं उनके बारे में जानेंगे। देखो पहचान है तत्सम की पहचान, जिन शब्दों में अक्षय त्रय ज्ञानी श्रय स स ध न र एवं र एवं र की मात्रा, र एवं र की मात्राएं हों, मात्राएं हों उन्हें उन्हें हो उन्हें उन्हें तत्सम शब्दों में रखा जाता है। ठीक है, हम इसके जो उदाहरण उन्हें समझेंगे। और ये भी रह गए, यह भी हो, यह हो या वह हो या फिर हमारा रह हो, ये भी हमारे तत्सम आएंगे। ठीक है, इनकी तो ये तो बिल्कुल होता ही होता है ऐसे तो, लेकिन कुछ होते हैं जिन्हें 80% केस में हम रखेंगे। जैसे हमारा ये है अनुस्वार से हमारा चंद्रबिंदु बदल जाता है, या फिर आधा शब्द हो, आधा अक्षर, ये हमारे 80% केस में होते हैं। अगर आधा अक्षर भी है तो भी हमारा तत्सम आएगा, और जो हमारा अनुस्वार से चंद्रबिंदु बदलेगा वो हमारा जो अनु, जो अनुस्वार है वो तत्सम होगा, और जो चंद्रबिंदु वाला होगा हमारा तद्भव में हो जाएगा। अब हम उदाहरण समझेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है खैर जो मैंने लिखवाए हैं। अब देखते हैं तत्सम, ये तत्सम हमारे जो लेफ्ट साइड में होंगे तत्सम शब्द हैं, जो राइट में हमारे तद्भव हैं। जैसे मैंने यहाँ लिखा है इधर भी, तो ये जो राइट वाले हमारे तद्भव में होंगे, लेफ्ट वाले में तत्सम लिखे हैं। जैसे कोकिला है, कोकिला कोयल आ गया, तो ये तो संस्कृत का शब्द है तो इसमें तो कोई नियम नहीं है, तो कोकिला कोयल हो गया। जैसे त्वरित है, त्वरित में तुरंत है, तो हम देखेंगे मैंने लिखवा रखा है वहाँ यह वह रह भी लिखवा रखा है, तो यहाँ क्या है वह आ रहा है रहा, तो वह है, तो फिर हमारे तुरंत जो जो वह आ गया तो हमारा तत्सम हो गया शब्द। और इसमें देखेंगे दुग्ध में, तो मैंने लिखा रखा आधा अक्षर भी होता है, तो यहाँ गै आधा अक्षर है और यहाँ ये गै गाय भी हो गया, तो दुग्ध इसलिए तत्सम शब्द बना। अब धोती है, ये मैंने वहाँ लिखवा दिया है नियम में, धोती से धोती बन गया है। अब धोतम है, अब देखेंगे धोतम है, जैसे ये धोतम है, ध से जो धोतम का जुआ हो गया है, ये द्रक है, तो इसमें र की मात्रा आ रही है, र की मात्रा इसमें भी आ रही है, लेकिन कभी कभी हमने जब संधि विच्छेद के नियम पढ़ते हैं तो ये वाला कै वाला आया था, ये अपने तीसरे वर्ण में बदल जाता है, तो ये भी हमें ध्यान रखना, जो कै वाले होते हैं मोस्टली केसेज में, तो ये यहाँ द्रग में बदल जाएंगे। जैसे कि मैंने लिखे हैं उदाहरण, उदाहरण दिखा देता हूँ मैं तुम्हें, उदाहरण लिखा है, ये लिखे हैं जैसे हत्याकार है, हत्यारा है, घोटक तो घोड़ा है। जब हमारा जब केस, ऐसे केस में आ जाए कोई उदाहरण, अगर हम पहचान ना पाए कि हमने बताया था रह की मात्रा इसमें भी आ रही है, इसमें भी आ रही है, दोनों में समान, दोनों में हो रही है तो पहचानना मुश्किल हो रहा है, लेकिन ऐसे केस में हम देख सकते हैं क्या वाला जो क्या की जो बात क्या जो क्या की ध्वनि बाद में देगा वो हमारा तत्सम में चला जाएगा। तो घोटक है, घोड़ा है, ये होलिका है, होली है, ताल्लुक है, ताला बना, दीपक दिया बना, जैसे ये रहा हत्याकार हत्यारा बना। फिर आगे देखते हैं, अगले उदाहरण देखेंगे, ये पाद है, पैर है, तो ये हमारा संस्कृत का शब्द है, तो इसमें हमारा कोई भी नियम नहीं लग रहा है यहाँ।
अब जैसे कच्चूपुरी का है तो आप देखेंगे इसमें क्या आधे शब्दों का उच्चारण हो रहा, च दो आधे दो आधे दो च हैं, तो ये फिर कचौड़ी बन गया। कास्ट है तो मैंने लिखवा रखा है रहा, ये रहा छियासठ को लिखवा रखा है, ये स आ रहा है और वैसे भी दिख रहा है आधा, इसमें आधा अक्षर भी आ रहा है, तो ये काठ बन गया। ये कर्ण है, मैंने लिखवा रखा है आपको, देखो यहाँ अगर देखेंगे तो कर्ण लिखवा रखा है, तो ये कर्ण से कान बन गया। ये चंद्रिका है, चंद्रिका चांदनी बना। अब देखेंगे यहाँ, देखो यहाँ दिखा रखा मैंने, लिखवा रखा है रहा, ये तत्सम होगा, ये हमारा तद्भव होगा। जो चंद्र बिंदु हमारा तद्भव होता मोस्टली केसेज में, लेकिन एट्टी परसेंट मैंने लिख दिया है। तो आप देखेंगे चांदनी बना और इसमें चंद्रिका है, इसमें आधा रह भी आ रहा, मैंने लिखवा भी रखा है, रह एवं रह की मात्राएं हो उन्हें तत्सम शब्दों में रखा जाता है। तो यहाँ रह देख रहे हैं, रह की मात्रा आ रही है, तो चांदनी बना जैसे चरमकार है, तो यहाँ रह की मात्रा आ रही है चरमकार में, तो चमार बना, तो इसमें मात्रा रह के आ रही है, तो इसलिए हमारा तत्सम में रखा गया है। ऐसे हमारा गर्दभ है, तो गर्दभ में आप देखेंगे दो मात्राएं आ रही हैं रह की, तो ये हमारा गर्दभ काय में आएगा, तत्सम में हो जाएगा, गधा हमारा तद्भव हो जाएगा। ऐसे ये गुर्जर है, तो गुर्जर में आप देखेंगे तो इसमें भी रह की मात्रा है, तो ये गुर्जर हुआ है, गुज्जर हो गया। शकून है, तो शकून मैंने ऑलरेडी लिखवा दिया है, तत्सम में आएगा ये, तो शकून से हमारा शगुन बन गया है। श्रृंगाल है, तो हमने श्रेय भी लिखवाया होगा, ये ना श्रेय लिखवा रखा है, तो श्रृंगालय से हमारा श्रृंगार हो गया। श्रृंग से हमारा सींग हो गया, क्योंकि श्रेय स में बदल जाता है। यहाँ देखा मक्षिका है, तो मैंने छह भी लिखवा रखा है रहा, तो मक्षिका से मक्खी बना, ये भिक्षिक भिक्षा है, तो छः से हमारा क्या बदल गया है, तो भीख हो गया। तो मित्र है, त्रय भी मैंने लिखवाया है रहा, तो मित्र वाला मीत में बदल जाएगा। और वारिद है हमारा वह, तो वह में बदल गया है, देखो वह भी लिखवाया है हमने। और नस्य नस हो गया, तो मैंने ये लिखवा दिया है, आधा अक्षर होता है इसमें तत्सम में, तो नस्य नस हो गया। यहाँ इच्छा है तो एक में बदल गया, इच्छा ये वाला आ गया, ठीक है। फिर इसमें अश्रु है, अश्रु से हमारा आंसू हो गया, तो हम ये पहचान रखेंगे। ये मैंने जो नियम लिखवाया है बहुत ही महत्वपूर्ण है, अगर तुमने ये याद कर लिए हैं तो मैं उम्मीद करता हूँ कि तत्सम और तद्भव में आप कंफ्यूज नहीं होंगे एग्जाम में। तो इन्हें कह भी सकते हैं, ये ये हमारे कौन से हैं, संयुक्त, संयुक्त क्या है, संयुक्त व्यंजन है। ये हमारे कौन से, ये, ये हमारे उसमें आ जाते हैं, हालांकि सारे नहीं हैं, ये उसमें शेषी में आ जाते हैं, ये हमारे अंत्यस्थ में आ जाते हैं। तो एक हमारा छुटा हुआ है यहाँ एल है, और यहाँ हमारा सैर और है छुटा हुआ है, ठीक है। इसके साथ हम पढ़ेंगे अब देशज विदेशज शब्दों के बारे में और संकर शब्द क्या होते हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब हम पढ़ेंगे देशज शब्द के बारे में। देशज शब्द, देशज शब्द, देशज शब्द का जो शाब्दिक अर्थ है, देशज शब्द का शाब्दिक अर्थ है देश में जन्मा, देश में जन्मा। अर्थात ऐसे शब्द जिन्हें देश, जो देश में उत्पन्न हुए हैं उन्हें हम देश शब्द के अंतर्गत रखते हैं। देश शब्द का शाब्दिक अर्थ है देश में जन्मा, अर्थात क्षेत्रीय, अर्थात क्षेत्रीय भाग से लिए गए वे शब्द जिन्हें हम हिंदी में प्रयोग करते हैं, देशज शब्द कहलाते हैं। ठीक है, मतलब कि वे शब्द जिन्हें हम हिंदी में यूज कर रहे हैं, जो क्षेत्रीय भाषा से उत्पन्न हुए हैं, उन्हें हम देशज शब्द कहते हैं। इसके उदाहरण समझेंगे। डंडा, टट्टी, पगड़ी, पेट, लोटा, थैला, गड़बड़। डंडा हो गया हमारा, डंडा, टट्टी, पगड़ी, पेट, लोटा, थैला, गड़बड़ आदि शब्द ये हमारे देशज शब्द हैं। और जो इनके उदाहरण हैं, जब हम अपनी पीडीएफ देंगे तो उसमें आपको मिल जाएंगे। इसके बाद हम पढ़ेंगे विदेशज शब्द। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब हम पढ़ेंगे विदेशज शब्द। विदेशज शब्द का शाब्दिक अर्थ है विदेश में जन्मा, विदेश में जन्मा अर्थात वे शब्द जो हमने विदेश से ले लिए हैं और इन्हें हम हिंदी में प्रयोग में करते हैं, उन्हें हम विदेशी शब्द कहते हैं। अर्थात अरबी, फारसी, तुर्की, तुर्की हो गया, और पुर्तगाली, अरबी, फारसी, तुर्की, पुर्तगाली, अंग्रेजी, अंग्रेजी आदि। आदि का मतलब यह है कि और भी भाषाएं हो सकती हैं, और भी देश हो सकते हैं आदि। अर्थात अरबी, फारसी, तुर्की, पुर्तगाली, अंग्रेजी आदि भाषाओं भाषाओं से लिए गए शब्दों को गए शब्दों को शब्दों को विदेशी शब्द कहते हैं, शब्द कहते हैं कहते हैं। जैसे अगर हम बात करें अरबी की, तो अरबी से लिए गए शब्द, कुछ महत्वपूर्ण शब्द मैं लिख रहा हूँ। जैसे हमारा आदमी, औरत, मुकदमा, अदालत, मुकदमा अदालत हो गया, और ख़त। इसके बाद में मैं है जिस्म, जलूस, जिस्म जलूस, जलसा, ईमान, इज्जत आदि। और भी हैं इसके आदि शब्द हो गए। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ठीक है, तो हम उदाहरण पढ़ रहे थे विदेशी शब्द के, तो अब हम एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। फ़ारसी, फ़ारसी में हमने मक, फ़ारसी के जो शब्द हैं मकान है, मजदूर है। आप ऐसे भी ऐसे भी याद कर सकते हैं, मकान कौन बनाएगा, मजदूर बनाएगा, तो एक दूसरे से लिंक हैं, तो ये फ़ारसी शब्द हैं। अब खुदा, सरकार, अब खुदा या मालिक एक ही बात होता है, खुदा होता है सरकार, जनता को देखने के लिए सरकार होती है, खुदा तो होता ही है खैर, तो ये एक दूसरे से लिंक है। तुर्की, तुर्की में ये इम्पोर्टेंट है, उर्दू कई बार पूछा गया, और कैंची, ठीक है। और दरोगा, दरोगा भी तुर्की का। पुर्तगाली में, पुर्तगाली में आलपिन, अनानास और कर्नल, कर्नल और पादरी बहुत इंपॉर्टेंट है।
अंग्रेजी में तो आप पहचान सकते हैं मोस्टली केसेज में। अंग्रेजी में पहचानने के लिए आप ये भी देखते हैं, अर्धचंद्राकार बिंदु अगर जिस शब्द पे है वो हमारा अंग्रेजी में ही आएगा। ऐसे ही अगर फारसी की और अरबी की बात करें तो इनमें तल बिंदु होता है। जो हमने हिंदी वर्णमाला पढ़ी थी तो हम बताए तल बिंदु लगा होता है इनमें, तल बिंदु या नुक्ता बिंदु बोल देते हैं। उसके बाद है हमारा अरबी। अरबी में कुर्सी है, आदमी, औरत, मुकदमा, अदालत, खत, जिस्म, जलूस, जलसा, ईमान, इज्जत, अल्लाह। अल्लाह और इनाम। आपसे कोई पूछे कि अल्लाह कौन सी भाषा का शब्द है तो आप कहेंगे अरबी का। उर्दू कौन सी का, तुर्क का। ठीक है, ये ध्यान रखना है। एक ये एक रिक्शा जो हमारा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट उदाहरण है, जापानी भाषा का है। जापानी से लिया गया हमारा रिक्शा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर चीनी से तो जैसे कि नाम से चीनी लिख रहा है, चीनी भाषाएं होते हैं, उससे चाय, ये चीनी भाषा से लिए गए हैं। इसके बाद हम दो एग्जाम्पल और देख लेते हैं। ये हमारा है फ्रांसीसी से, जो फ्रांसीसी भाषा होती है उससे ये लिया गया कर्फ्यू, जो कि ये भी बहुत ही इम्पोर्टेंट उदाहरण है। तो आप इसे नोट कर सकते हैं और इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके बाद हम पढ़ेंगे संकर शब्द। अब हम संकर जो शब्द हैं उनकी परिभाषा पढ़ेंगे और उसके उदाहरणों को समझेंगे। देखेंगे दो या दो से अधिक भाषाओं के शब्दों से मिश्रित शब्द को संकर शब्द कहते हैं। जैसे हमने उदाहरण लिखे हैं, छाया, दार। छाया हमारा शब्द है, हिंदी है, हिंदी का शब्द है, और दार हमारा फारसी का, जिससे हमारा एक नया शब्द बनकर तैयार होता है, जैसे बोलते हैं हम छायादार। ठीक है, इसके बाद हम देखेंगे ये लिखा पान। पान हमारा हिंदी का शब्द है, दान हमारा फारसी का शब्द है, तो इससे बना पान दान। सील ये हमारा अंग्रेजी का शब्द है और बंद हमारा फारसी का शब्द है, तो इससे मिलके जो शब्द बनेगा ना तो सील बंद बनेगा, सील बंद। रेल प्लस गाड़ी लिखा हुआ है, रेल हमारा अंग्रेजी का शब्द है और गाड़ी हिंदी का शब्द है, इससे बना नया शब्द रेलगाड़ी। फिर हमारा ये टिकट है अंग्रेजी का शब्द और घर है हिंदी का शब्द, तो इससे मिलकर हमारा बना टिकट घर।
ये दोनों उदाहरण तो आप वैसे ही समझ सकते हैं। टिकट घर पर जाएंगे, टिकट लेके फिर हम ट्रेन से सवारी करते हैं, तो ऐसे ऐसे याद कर सकते हैं। उड़न हमारा अरबी का शब्द है और तस्त्री हमारा हिंदी का शब्द है, जिससे बना उड़न तस्त्री। इसी के साथ आज का हमारा जो टॉपिक है वो ख़त्म होता है। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी और कितना समझ में आ रहा है आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं और अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं, जिससे कि आपके साथ साथ आपके दोस्तों का भी फ़ायदा हो। और हमारे जो इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करते रहे, क्योंकि आपकी सपोर्ट मिलती रहेगी तो हम आगे बढ़ते रहेंगे और आपके लिए अच्छा अच्छा जो कंटेंट है उसे लाते रहेंगे। इसी के साथ धन्यवाद।